तो नमस्कार दोस्तों, ये छब्बीसवां क्वेश्चन होगा पंद्रह नवंबर के mains के maths paper का। चलिए देखते हैं क्या कहा गया क्वेश्चन में। ज्योमेट्री का क्वेश्चन है, ट्रायंगल का। कहा गया in triangle A B C angle A minus angle B is equal to thirty three degree, angle B minus angle C is equal to eighteen degree. What is the sum of smallest and largest angles of the triangle. ध्यान से देखिएगा, आपको दिया गया ए माइनस बी, आपको दिया गया बी माइनस सी। अगर आप दोनों को घटा दें तो आपको मिल जाएगा angle A minus two times of angle B plus angle C is equal to कितना मिल जाएगा, तैंतीस में से अठारह घटेगा तो ये पंद्रह हो जाएगा। ठीक है, आपको ये भी पता है angle A plus angle B plus angle C is equal to कितना है, वन एट्टी होता है, क्योंकि किसी ट्रायंगल के एंगल ही होंगे, क्योंकि आपको दिया गया ए बी सी एक ट्रायंगल। दोनों को अगर हम जोड़ दें या सॉरी जोड़े ना घटा दें, तो आप अगर इस इक्वेशन में से पहले वाले को घटाओगे तो आपका आ जाएगा three times of angle B is equal to one sixty five. ठीक है, यानी angle B is equal to आ गया पचपन डिग्री। अब आपसे कहा गया है कि सबसे बड़े और सबसे छोटे कोण का योग बताओ। आपको पता है एंगल ए सबसे बड़ा है, क्योंकि देखिए एंगल बी से सी को घटाने पे अट्ठारह आ रहा है, यानी बी सी से बड़ा हो गया, और एंगल ए में से बी को घटाने पे तैंतीस आ रहा है, यानी एंगल ए सबसे बड़ा, एंगल सी सबसे छोटा। यानी आपको निकालना क्या है, angle A plus angle C. अब आपको पता है A plus B plus C एक सौ अस्सी अंश है, बी पचपन है, तो बी को इधर ट्रांसफर कर देंगे, आपके ए और सी यानी सबसे बड़े और सबसे छोटे का योग आ जाएगा, यानी angle A plus angle C बराबर हो जाएगा एक सौ अस्सी माइनस एंगल बी, यानी एक सौ अस्सी माइनस पचपन यानी एक सौ पच्चीस डिग्री। बात खत्म, समझ आ गया। अगले प्रश्न पे आते हैं। अगला प्रश्न देखिएगा, कहा गया ये person divided a certain sum between his three sons in the ratio of three is to four is to five. Had he divided the sum in the ratio of one by three is to one by four is to one by five, the son who got the least share earlier would have gotten one one eight eight more the sum was. कहा गया कि तीन चार पाँच के अनुपात में कुछ जो शेयर था उसके पास, एक आदमी है जो अपने जो नेट अमाउंट था, जो जितने पैसे उसके पास थे उसको तीन बेटों के बीच में बांटता है। हम मान लेते हैं उसके पास कुल कितना रुपया था, पाँच चार नौ तीन बारह, बारह रुपये थे उसके पास। तो तीन यक्स सबसे छोटे वाले को मिला, या हम मान लेते हैं तीन रुपये सबसे छोटे वाले को मिला, चार रुपये दूसरे वाले को मिला और पाँच रुपये तीसरे वाले को मिला। उसके पास रुपये हमने कुल कितने माने, बारह। ठीक है, अब कहा गया कि उसने अब क्या काम करा कि एक बटे तीन, एक बटे चार और एक बटे पाँच के अनुपात में डिवाइड किया। वही शेयर जो है अपने तीनों बेटों के बीच one by three, one by four, one by five के रेशियो में डिवाइड कर। अब हम क्या करते हैं sir, one by three, one by four, one by five को सिंपलेस्ट फॉर्म में मतलब बदलते हैं। उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, पाँच चार और तीन के एलसीएम से गुणा कर दीजिए। तो पाँच चार तीन का एलसीएम कितना हो गया, साठ। साठ से गुणा करेंगे तो आपको पहले पहले बेटे का बन जाएगा बीस, दूसरे बेटे का बन जाएगा पंद्रह और तीसरे तीसरे बेटे का बन जाएगा बारह। ठीक है, <clears throat> समझ आ गया। अब देखिएगा, यानी पहला बेटा पाता है बीस, दूसरा बेटा पाता है पंद्रह और तीसरा बेटा पाता है बारह। ठीक है, दूसरे केस में आपसे कहा गया पहले केस में जो सबसे कम पाता था, पहले केस में सबसे कम कौन पाता था, तीन वाला। वो दूसरे केस में जब दूसरे one by three, one by four, one by five के रेशियो में डिवाइड करते हैं तो ग्यारह सौ अट्ठासी रुपये ज़्यादा पाता है। अच्छा, आपको पता है अगर एक्स रुपये टोटल अमाउंट होता तो पहला, पहले केस में सबसे कम वाला कितना पाता था, तीन बटे बारह, तीन बटे बारह पाता था ऑफ एक्स। अभी कितना पा रहा है, जो तीन पाता था वो अब पा रहा है बीस बटे कितना, बीस पंद्रह पैंतीस और बारह सैंतालीस, बीस बटे सैंतालीस। पहले पा रहा था तीन बटे बारह एक्स, अब पा रहा है बीस बटे सैंतालीस एक्स। और कहा गया है जो बीस बटे सैंतालीस एक्स है वो तीन बटे बारह एक्स से कितना ज़्यादा है, ग्यारह सौ अट्ठासी। यानी आपको बेसिकली दिया क्या गया है कि बीस बटे सैंतालीस एक्स माइनस तीन बटे बारह एक्स यानी x by four is equal to ग्यारह सौ अट्ठासी। बस काम खत्म हो गया। यानी आपका हो गया अस्सी माइनस तैंतालीस यानी तैंतीस एक्स बटे सैंतालीस गुणे चार बराबर ग्यारह सौ अट्ठासी। ग्यारह से काट देंगे, ग्यारह तिया तैंतीस, ग्यारह से एक सौ आठ हो गया, तीन से कटे गए छत्तीस हो जाएगा। यानी छत एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, उसका कुल अमाउंट कितना आ गया जो उस आदमी के पास था, छत्तीस गुणे चार गुणे सैंतालीस यानी एक सौ चौवालीस गुणे सैंतालीस, एक सौ चौवालीस गुणे सैंतालीस। यानी आप कह सकते हैं गुणा कर लीजिएगा, तो गुणा करेंगे तो आपको देखो सात चौको अट्ठाईस यूनिट डिजिट से ये और ये तो गायब हो गया। अब आपके पास बचा कितना, चौ, अब इसको ऐसे कुछ कर लीजिएगा आप, देखिए सात चौको अट्ठाईस, सात चौको अट्ठाईस दो तीस, सात एक नौ सात दो नौ, ठीक है, चौदह सत्ते अट्ठानवे, ये हमने गलत कर दिया, सात चौको अट्ठाईस, सात चौको अट्ठाईस दो तीस, सात एक नौ सात तीन दस, ठीक है। फिर चार से गुणा करेंगे, चार चौको सोलह, चार चौको सोलह एक सत्रह, चार एक नौ चार एक पाँच, आप जोड़ दीजिए तो यह आठ आ गया, ये छः आ गया, ये सात आ गया और ये पाँच एक छः हो गया। समझ आ गया? यानी आपके पास कुल कितने अमाउंट थे, सिक्स सेवन सिक्स एट, ठीक है, ऐसे कर लीजिए। अगला प्रश्न देखिएगा, कहा गया if the five digit number five three five A B is divisible by three seven and eleven then what is the value of A square minus B square plus A B. ठीक है, देखिएगा पांच अंकों की एक संख्या है पाँच तीन पाँच ए बी जो कि तीन सात ग्यारह से डिविजिबल है, तो आपसे A square minus B square plus A B की वैल्यू पूछी गई। एक चीज़ बताइएगा, जो संख्या तीन सात ग्यारह से डिविजिबल होगी वो किससे डिविजिबल होगी, तीन सात और ग्यारह के एलसीएम से, यानी कि दो सौ इकतीस से डिविजिबल होगी। अब सबसे आसान तरीका है कि आप लीजिए ए और बी की दोनों की वैल्यू मानिए नौ नौ, यानी हम मान लेते हैं ये जो पाँच अंकों की संख्या दी गई है उसकी वैल्यू है पाँच तीन पाँच नौ नौ, यही है पाँच तीन पाँच नौ नौ इसकी वैल्यू। अब अगर ये दो सौ इकतीस से डिवाइड करें तो देखें रिमाइंडर क्या आता है। देखो इस संख्या को किससे डिविजिबल होना है, पाँच से, मतलब दो सौ इकतीस से। हमने कहा सर पाँच तीन पाँच ए बी जो संख्या थी हम उसको मान ले रहे हैं पाँच तीन पाँच नौ नौ। अब हम डिवाइड करके देखते हैं शेषफल क्या बचता है, क्योंकि दो सौ इकतीस से डिविजिबल होना चाहिए। अब हम देखते हैं इसके आसपास की कौन सी संख्या है जो दो सौ इकतीस से डिविजिबल होती है, तो उसके लिए हमें दो सौ इकतीस से इसमें करना पड़ेगा भाग। हम लिखते हैं दो सौ इकतीस भागे पाँच तीन पाँच नौ नौ, डिवाइड करिए, दो बार जाएगा, ये आपका हो जाएगा चार सौ बासठ, ये आपका हो गया तीन, यहाँ पे बच रहा है सात, ये हो गया नौ, तीन बार जाएगा तो ये बनेगा छः नौ तीन, ठीक है, तेईस ते उनहत्तर, हाँ ये आपका हो गया छः, ये हो गया चार, और आपका बच क्या रहा है एक नौ और बच रहा है, दो बार और जाएगा तो ये आपका बच रहा है चार छः दो, यानी आपका शेषफल बच रहा है सात। यानी कि अगर पाँच तीन पाँच नौ नौ यानी तिरपन हज़ार पाँच सौ निन्यानवे में दो सौ इकतीस से डिवाइड कर रहे हैं तो शेषफल सात आ रहा है। यानी कौन सी संख्या ऐसी होगी जो इससे डिविजिबल हो, तो इसमें से सात घटा देंगे, यानी पाँच तीन पाँच नौ दो, ये ऐसी संख्या होगी जो किससे डिविजिबल होगी, किससे डिविजिबल होगी, जो दो सौ इकतीस से डिविजिबल होगी। और दो सौ इकतीस से अगर ये डिविजिबल है तो तीन सात ग्यारह से भी डिविजिबल होगी, यानी पाँच तीन पाँच ए बी जो हमारी संख्या थी वो किसके बराबर हो गई, पाँच तीन पाँच नौ दो के। तो आप कहेंगे ए की वैल्यू हो गई नौ, बी की वैल्यू हो गई दो, अब पुट कर दीजिएगा, यानी ए का स्क्वायर इक्यासी माइनस दो का स्क्वायर चार प्लस नौ दूनी अट्ठारह, यानी इक्यासी प्लस चौदह, यानी आपकी वैल्यू हो गई पंचानवे। अब इसको करने के बहुत सारे तरीके हैं, एक लास्ट थ्री डिजिट वाला लेके, तो अगला जो शिफ्ट होगा, अगली शिफ्ट में ये क्वेश्चन आया हुआ है सोलह की शिफ्ट में भी, तो वहाँ पे जब मैं करवाऊंगा तो मैं लास्ट थ्री डिजिट वाला कॉन्सेप्ट लगाऊंगा जो सतहत्तर से डिविजिबिलिटी चेक करते हैं, ठीक है। ये कॉन्सेप्ट भी जानना आपको बहुत ज़रूरी था। कहा क्या गया कि study the given graph and answer the question that follows. कहा गया revenue and expenditure of a company X Y Z from two thousand fourteen to nineteen, ये दो हज़ार चौदह से लेकर उन्नीस तक रिवेन्यू और uh, जो एक्सपेंडिचर है किसी कंपनी का वो दर्शाता है। तो कहा गया how many years was the profit, profit क्या होता है, revenue minus expenditure as a percentage of the revenue more than twenty five percent, ठीक है। कहा गया कि कितने सालों में प्रॉफिट जो था वो 25 परसेंट ज़्यादा था, किसके, रिवेन्यू के 25 परसेंट से ज़्यादा था। आपसे पूछा गया कितने सालों में प्रॉफिट जो था वो रिवेन्यू के 25 परसेंट से ज़्यादा था। अगर हम यहाँ पे बात करें तो प्रॉफिट कितना है, 150 माइनस एक सौ तीस यानी 20। क्या 20 डेढ़ सौ के 25 परसेंट से ज़्यादा है? डेढ़ सौ का 25 परसेंट कितना हो जाएगा, सैंतीस दशमलव पाँच, तो ये तो होगा नहीं, ठीक है, यहाँ पे नहीं होगा। यहाँ पे अगर हम बात करें तो यहाँ पे 60 आ रहा है, 60 इसके 25 परसेंट से ज़्यादा है, आप कहेंगे बिल्कुल, तो 2015 हो गया। 2016 में अगर हम बात करें तो यहाँ पे 25 25 क्या 200 के 25 परसेंट से ज़्यादा है? नहीं, ये भी नहीं होगा। यहाँ पे अगर हम बात करें 40 आ रहा है, 40 क्या दो सौ पच्चीस परसेंट से ज़्यादा है 240 के? नहीं, क्योंकि सोलह दशमलव छः छः परसेंट बन रहा है। यहाँ पे अगर हम बात करें तो यहाँ पे आ रहा है पचपन, पचपन क्या 220 के 25 परसेंट से ज़्यादा है? तो आप कहेंगे 55 जो होगा वो 220 का करेक्ट 25 परसेंट होगा। देखिए अरे पचपन चौको और चार से सौ में डिवाइड करेंगे 25 परसेंट, यानी यहाँ पे 25 परसेंट है। यहाँ पे मोर देन निकालना है तो ये नहीं होगा। और अगर यहाँ पे बात करें तो 255 और 170 में अगर आप कैलकुलेट करें तो ये कितना हो जा रहा है, पिचासी। पिचासी क्या 255 के 25 परसेंट से ज़्यादा है? बिल्कुल, क्योंकि तैंतीस सही एक बटे तीन प्रतिशत है, यानी यहाँ पे भी ज़्यादा। तो दो साल ऐसे हैं जिसमें जो प्रॉफिट है, प्रॉफिट क्या होता है, रेवेन्यू माइनस एक्सपेंडिचर, वो रेवेन्यू के 25 परसेंट से ज़्यादा है। वो कौन कौन से साल हैं, 2015 और 19।
कहा गया ये person has to cover a distance of 160 kilometre in 15 hours. If he covers four by fifth of the distance in two by third of the time, then what should be his speed to cover the remaining distance in remaining time. ध्यान से देखिएगा, एक आदमी को 160 किलोमीटर चलना था, हमें मतलब नहीं 15 घंटे में चलना था, ये दिया गया था। कहा गया उसने चार बटे पाँच दूरी, चार बटे पाँच दूरी कितनी होगी, एक सौ साठ की चार बटे पाँच कितनी हो जाएगी, एक सौ अट्ठाईस, क्योंकि एक सौ साठ गुणे चार बटे पाँच, पाँच से कटेगा एक बत्तीस, बत्तीस चौको एक सौ अट्ठाईस, एक सौ अट्ठाईस किलोमीटर वो चल चुका है। यानी बचा कितना है इसका एक बटे पाँच, यानी अभी उसको चलना है बत्तीस किलोमीटर। और उसने ऑलरेडी दो बटे तीन टाइम ले लिया है, पंद्रह घंटे उसके पास समय थे जिसका दो बटे तीन समय वो ले चुका है, यानी दो बटे तीन समय बोले तो दस घंटे ले चुका है, यानी उसके पास पाँच घंटे बचे हुए हैं। उसके पास दूरी बची हुई है बत्तीस किलोमीटर, समय बचा हुआ है पाँच घंटे। तो आप कहेंगे कि सर एक चीज़ बताइए कितनी स्पीड से जाना पड़ेगा, आप कहेंगे थर्टी टू बाई फाइव यानी six point four kilometre per hour. कहा गया if the radius of base of a right circular cylinder is increased by twenty percent and height is decreased by thirty percent then what is the percentage increase और डिक्रीज इन द वॉल्यूम। ठीक है, कहा गया एक लंबवृत्तीय बेलन है जिसकी जो आधार त्रिज्या है आर, उसको बीस परसेंट बढ़ाया गया, ठीक है, और जो हाइट थी उसको कितना कम किया गया, तीस परसेंट से कम कर दिया गया। ठीक है, अब आपसे कहा गया कि उसके वॉल्यूम में कितने परसेंट की वृद्धि या कमी होगी। अब एक चीज़ बताइएगा मेरे भाई, आपको पता है volume pi r square h होता है, यहाँ पे आर के पावर दो है, यानी कि बीस बीस परसेंट के दो सक्सेसिव इंक्रीज इंक्रीमेंट लगेंगे और एक तीस परसेंट का डिक्रीज होगा। यानी आप आपसे इनडायरेक्टली पूछा गया कि बीस परसेंट किसी चीज़ को बढ़ाते हैं फिर बीस परसेंट बढ़ाते हैं, यानी आपका चौवालीस परसेंट यहाँ पे बढ़ जाएगा। ठीक है, चौवालीस परसेंट बढ़ जाएगा और फिर तीस परसेंट घटाते हैं, यानी अब तुम्हें निकालना है चौवालीस परसेंट और तीस परसेंट, यानी चौवालीस परसेंट वृद्धि और तीस परसेंट घटोत्तरी का रिजल्टेंट। आपने कहा बीस परसेंट बीस परसेंट का सक्सेसिव चौवालीस परसेंट अगर वृद्धि हो रही है और अगर घटाएंगे तो हो जाएगा चौवालीस माइनस तीस चौदह और माइनस चौवालीस गुणे तीस बटे सौ, यानी ये हो जाएगा तेरह दशमलव दो, यानी आपका हो जाएगा जीरो पॉइंट एट परसेंट का रिजल्टेंट चेंज हो रहा है। समझ में आया ना? आप कहेंगे बीस परसेंट बीस परसेंट सक्सेसिव कितना हो जाएगा चौवालीस परसेंट, क्योंकि यहाँ पे स्क्वायर है, आप देख पा रहे होंगे, पाई से तो कोई मतलब है नहीं, और एच जो है वो तीस परसेंट घटाया गया। अब आपको चौवालीस परसेंट वृद्धि और तीस परसेंट जो घट कमी हुई है उसका रिजल्टेंट निकालना है। तो एक्स परसेंट वाई परसेंट, अगर एक्स परसेंट कोई चीज़ बढ़ रही है वाई परसेंट कम हो रही है, तो रिजल्टेंट होता है x minus y minus x y by hundred. आपने कहा चौदह माइनस तेरह दशमलव दो यानी कि जीरो पॉइंट एट परसेंट क्या होगा इंक्रीज। अगर ये निगेटिव में आता तो क्या होता डिक्रीज। ऐसे प्रश्न प्राचीन काल में पूछे जाते थे, फिर ssc ने पूछ लिया। कहा गया when thousand sixty two, eleven thirty four and eleven eighty two are divided by the greatest number x, the remainder in each case is y, what is the value of x minus y. ऐसा क्वेश्चन देखिए, भगवान का स्मरण करो, प्रभु का स्मरण करो, और सीधे आपको पता होना चाहिए कि अगर इसको, इसको और इसको डिवाइड करते हैं एक्स से और रिमाइंडर हर बार वाई बचता है, तो आपको पता होना चाहिए कि जो इन दोनों का अंतर होगा कॉन्जिक्यूटिव डिफरेंस, उसका जो एच सी एफ होगा वो एक्स के बराबर हो जाएगा। अब आप निकालिए इनका अंतर, अगर ग्यारह सौ चौंतीस और एक हज़ार बासठ का डिफरेंस निकालना है तो कितना आ जाएगा, निकालिए, चार में से दो जाएगा दो, बहत्तर हो जाएगा। और इन दोनों का डिफरेंस लेंगे तो कितना आएगा आठ, ये आपका कितना बचेगा, सात में से तीन जाएगा चार, यानी अड़तालीस। अब अड़तालीस और बहत्तर का एचसीएफ आपको क्या करना है, इसका डिफरेंस इसका डिफरेंस लेंगे, इसका डिफरेंस इसका डिफरेंस, आपने लिया बहत्तर और अड़तालीस है, इन दोनों का एचसीएफ कितना हो जाएगा चौबीस, यानी एक्स की वैल्यू हो गई चौबीस। अब आपसे कहा गया यानी कि x वो सबसे बड़ी इंटीजर है जो इन सबको डिवाइड करने पे समान शेषफल देता है, यानी चौबीस वो बड़ा से बड़ा इंटीजर है जो इन सबको डिवाइड करने पे समान इंटीजर मतलब समान रिमाइंडर देता है y। अब x से डिवाइड करके चेक कर लेते हैं, चौबीस से अगर हम एक हज़ार बासठ को डिवाइड करते हैं तो कितना रिमाइंडर आएगा, चौबीस चौको छियानबे, हासिल आएगी बचेगा कितना दस, एक सौ दो, यानी चौबीस चौको छियानवे, छः शेषफल बच रहा है, छः शेषफल बच रहा है, यानी आपके y की वैल्यू हो गया। आपको कहा गया था कि शेषफल जो बचेगा उसको y कहेंगे। अब आपसे निकालने को क्या कहा गया, x माइनस वाई, चौबीस माइनस छः अठारह, यानी x माइनस वाई की वैल्यू कितनी हो गई अठारह, काम खत्म। ये पेपर अगर आपको कैलकुलेटिव लगता है, कंपेरेटिवली कैलकुलेटिव जरूर था, लेकिन ऐसा कोई अगर आपको कहता दिखे कि बहुत टफ पेपर आया पंद्रह को मेरा पड़ गया, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है मेरे भाई। हाँ, अठारह के कंपेरिजन में टफ था, ठीक है। कहा जा रहा है एक्स और वाई एक पार्टनरशिप में घुसते हैं तीन अनुपात पाँच के कैपिटल रेशियो में। एक्स और वाई तीन अनुपात पाँच के कैपिटल रेशियो में घुसते हैं किसी व्यापार में। कहा कि पाँच महीने बाद, पाँच महीने बाद की बात हो रही है, एक्स जो है पचास परसेंट और ऐड कर देता है, यानी इसका हो जाता है चार दशमलव पाँच, ठीक है। और कहा गया वाई जो है वो साठ परसेंट अपने कैपिटल का निकाल लेता है, यानी तीन निकाल लेता है, इसका बचता है दो। तो कहा गया कि अगर छः दशमलव आठ चार लाख का टोटल फ़ायदा होता है तो आपके एक्स का फ़ायदा क्या होगा। अब देखिएगा, इन्होंने पाँच महीने तक ये रुपए लगाए और सात में, चूँकि पाँच महीने बाद इन्होंने चेंज कर दिया, यानी सात महीने तक इन्होंने ये रुपए लगाए। अब अगर एक्स का शेयर पूछा जाए तो तीन रुपये पाँच महीने के लिए, यानी पंद्रह इधर लगाया था प्लस, और सात महीने के लिए चार दशमलव पाँच रुपये लगाए, यानी इकतीस दशमलव पाँच, सात चौको अट्ठाईस, हाँ इकतीस दशमलव पाँच रुपये और लगाए, डिवाइडेड बाई एक्स का शेयर। अगर आपसे पूछा है एक्स का शेयर में रेशियो मतलब हिस्सा क्या होगा, तो आप कहेंगे एक्स का शेयर क्या होगा आपसे पूछा जाए तो आप कहेंगे एक्स का शेयर बटे कुल अमाउंट गुणे जो आपका प्रॉफिट हुआ है, यानी एक्स का शेयर पंद्रह प्लस इकतीस पॉइंट पाँच हो गया बटे एक्स का शेयर प्लस वाई का शेयर, यानी पंद्रह प्लस इकतीस पॉइंट पाँच प्लस वाई का शेयर पच्चीस प्लस चौदह और मल्टीप्लाई कर देंगे सिक्स पॉइंट एट फोर लाख, बस काम खत्म हो गया। अब देखिए जिससे भी कट रहा हो काट दीजिए, भवानी का नाम लेके पंद्रह और इकतीस छियालीस दशमलव पाँच हो गया बटे जोड़ दीजिए छियालीस और चौदह साठ दशमलव पाँच और ये पचासी दशमलव पाँच हो गया।
ये आपका कट गया, पाँच से काटेंगे पाँच नौ पैंतालीस, ये तिरानवे हो जाएगा, पाँच से काटेंगे एक सौ इकहत्तर आ जाएगा, और ये आपका बचेगा इकतीस से कटेगा, तीन से काट दीजिए इकतीस हो जाएगा, तीन से काटेंगे तो तीन पचे पंद्रह हो जाएगा और तीन सत्ते इक्यावन हो जाएगा। और गुणे कितना दिया गया है, छः दशमलव आठ चार, तो आप कहेंगे सत्तावन इक्यानवे सत्तावन, और ये आपका हो जाएगा सत्तावन दूना एक सौ चौदह, यानी कि बारह गुणे तीन, तीन दशमलव एक, यानी एक दशमलव दो गुणे तीन दशमलव एक करेंगे, बारह इक्यानवे बारह, बारह तिया छत्तीस एक सैंतीस, यानी तीन दशमलव सात दो लाख का हिस्सा हो जाएगा। काम खत्म हो गया। अब इस कैलकुलेशन को और शॉर्ट बनाना था तो आप ऐसा कर सकते थे कि इनका जो शेयर दिया गया था उसको कुछ ऐसा अनुपात में जैसे तीस और पचास ले लेते तो यहाँ पे चार दशमलव पाँच ना आता, पॉइंट में कैलकुलेशन ना होता। ठीक है, अब इतना कैलकुलेशन अगर आप mains पेपर देने जा रहे हो नहीं कर पा रहे हैं तो आपसे बड़ा गधा कोई हो ही नहीं सकता और ना आपने पूरे साल पढ़ा है। कहा गया the compound interest on a sum of five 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 zero zero at fifteen percent per annum for two years when the interest is compounded eight monthly. आपसे सीधे सीधे कहा गया कि आठ मंथ पे ब्याज लगता है, दो साल का ब्याज निकालना है चक्रवृद्धि ब्याज, जहां पे रेट ऑफ इंटरेस्ट पंद्रह प्रतिशत प्रतिवर्ष है। आप एक चीज़ बताइए, अगर पंद्रह प्रतिशत प्रतिवर्ष मिलता है तो आठ महीने में कितना मिलेगा? अरे बारह बारह महीने का पंद्रह परसेंट तो आठ महीने का दस परसेंट, यानी आठ महीने का दस परसेंट ब्याज की दर हो गई। ठीक है, अरे बारह पंद्रह परसेंट बारह महीने का यानी एक दशमलव दो पाँच, यानी आठ मतलब एक महीने के लिए एक दशमलव दो पाँच परसेंट, आठ महीने के लिए दस परसेंट, यानी आपको दिया गया कि रेट ऑफ इंटरेस्ट कितनी है दस परसेंट। आपको पता है दो साल में कितने टर्म आएंगे आठ महीने के, तो आप कहेंगे एन बराबर हो जाएगा दो साल बराबर चौबीस महीने, तो आठ महीने के तीन टर्म हो जाएंगे। यानी आपको प्रिंसिपल दिया गया पचपन सौ, आप कह दीजिए दस प्रतिशत वार्षिक ब्याज के दर से तीन वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज निकालना है। आपको पता है कि तीन साल में एक हज़ार रुपये पे कितना मिलता है, आप कहेंगे तीन साल में कितना मिलता है, तीन सौ इकतीस मिलता है एक हज़ार रुपये पे, यानी एक हज़ार पे अगर इतना मिलता है तो एक रुपये पे कितना मिलेगा, इतना, तीन सौ इकतीस बटे एक हज़ार। तो कहेंगे पचपन सौ पे कितना मिलेगा। अगर आपको पता है, यहाँ पे थोड़ा सा मैं जो शॉर्टकट यूज कर रहा हूँ वो ये है कि अगर एक रुपये होते या एक हज़ार रुपये होते तो तीन सौ इकतीस रुपये मिलता चक्रवृद्धि ब्याज तीन साल में दस प्रतिशत की दर से। तो पचपन सौ है तो कितना मिलेगा, तीन सौ इकतीस बटे एक हज़ार गुणे पचपन सौ, एक जीरो दो जीरो एक जीरो दो जीरो, पाँच दूनी दस, पाँच ग्यारह पचपन, डिवाइड का गुणा कर दीजिए तो ये आपका हो जाएगा तीन सौ इकतीस गुणे ग्यारह बटे दो, यानी ग्यारह इक्यानवे ग्यारह, ग्यारह तिया तैंतीस एक चौंतीस, और आपका कितना हो गया <clears throat> ग्यारह इक्यानवे ग्यारह, ग्यारह तिया तैंतीस एक चौंतीस, ग्यारह तिया तैंतीस तीन छत्तीस बटे दो करना है तो अट्ठारह सौ बीस दशमलव पाँच आपका आंसर हो जाएगा। कहा गया average of three numbers A B C is two more than C, यानी कि ए बी सी का जो एवरेज है यानी A plus B plus C बराबर आपको दिया गया है बटे तीन बराबर सी प्लस टू। और कहा गया ए और बी का जो एवरेज है यानी A plus B by two आपको दिया गया है वो अड़तालीस दिया गया है। कहा गया डी जो है वो सी से दस कम है, डी जो है वो सी से दस कम है, तो आपसे सी और डी का एवरेज पूछा गया। ठीक है, अब देखिएगा यहाँ से हमें पता चल गया ए प्लस बी बराबर छियानवे, यहाँ पे हमने पुट कर दिया, यानी ये हो गया बत्तीस, या ऐसे लिखो छियानबे प्लस सी बराबर थ्री सी प्लस सिक्स, यानी हम कह सकते हैं टू सी बराबर नब्बे, यानी सी की वैल्यू हो गई पैंतालीस। सी अगर पैंतालीस आ गया तो डी की वैल्यू कितनी हो गई पैंतीस, और सी और डी का पैंतालीस और पैंतीस का एवरेज यानी पैंतालीस प्लस पैंतीस बटे दो यानी अस्सी बटे दो चालीस आंसर हो गया। कहा गया A and B start moving towards each other from places X and Y respectively at the same time on the same day, मतलब एक ही समय पे एक्स और वाई से एक दूसरे की तरफ चलना शुरू करते हैं। कहा गया the speed of A is twenty percent more than that of B, A की स्पीड जो है बीस परसेंट ज़्यादा है बी से। कहा गया after meeting on the way A and B takes P hours and seven and one by five hours respectively to reach Y and X respectively, what is the value of P. ध्यान से देखिए, मैं एक थोड़ा सा आपको फिगर से बताता हूँ। मान लो एक व्यक्ति एक, ये एक्स बिंदु है, ये वाई बिंदु है, ये ए भाई साहब है, ये बी भाई साहब है। ए भाई साहब इधर की तरफ चलते हैं, बी भाई साहब इधर की चल, तरफ चलते हैं। मान लो यहाँ कहीं पे इनका कोलिजन यानी ये केम क्रॉस होते हैं, कम एक क्रॉस होते हैं, मतलब मिलते हैं अचानक से। और उसके बाद जो बी भाई साहब है इतनी दूरी तय करने में कितना समय लेते हैं, कहा गया सात सही एक बटे पाँच घंटे लेते हैं, और ए भाई साहब ये दूरी तय करने में पी घंटे लेते हैं। तो आपसे कहा गया कि पी की वैल्यू निकालिए। आपको मैं बता दूं कि अगर ये दोनों टी वन और टी टू समय लेते तो हम कह सकते हैं ए की स्पीड बटे बी की स्पीड बराबर होता है अंडर रूट में टी टू बटे टी वन, जहाँ पे टी टू बी के द्वारा लिया गया समय है और टी वन ए के द्वारा लिया गया समय है। कौन सा समय, जो यहाँ मिलने के बाद जो समय लेते हैं, ठीक है। अब ए की स्पीड आपसे कहा गया है कि बीस परसेंट ज़्यादा है बी की स्पीड से, यानी कि ए की स्पीड अगर छः है तो बी की स्पीड पाँच बराबर अंडर रूट में टी टू बटे टी वन, टी टू बटे टी वन, टी टू की वैल्यू कितनी है सात सही एक बटे पाँच, यानी कि छत्तीस बटे पाँच, छत्तीस बटे पाँच टी वन। अब आप एक चीज़ बताइए, छत्तीस बटे पाँच टी वन, छत्तीस का वर्गमूल छः हो गया, यानी ये तो कट गया। अब आपको पता है one by five is equal to one upon root five T one, यानी टी वन अगर पाँच हो जाता है तभी ये रूट पच्चीस बनेगा, यानी टी वन की वैल्यू पाँच हो गई, काम खत्म, ठीक है। यही पूछा गया था, यानी टी वन जो दिया गया था, टी वन यहाँ पे टी वन ना लीजिएगा, पी ले लीजिएगा, क्योंकि टी वन की वैल्यू यहाँ पे देखिए पी दी गई थी, यहाँ से पी की वैल्यू हमारी कितनी आ गई, पाँच हो गई। कहा गया इफ आ, ये जो आपको दिया गया है ये पांच अलग अलग इंस्टीट्यूट में एम्प्लॉयज़ की संख्या, पांच अलग अलग डिपार्टमेंट में एम्प्लॉयज़ की संख्या डिग्री में दी गई है, अंश में दी गई, ठीक है। टोटल एम्प्लॉयज़ आपको तीन हज़ार दिए गए। कहा गया if twenty percent of employees working in department E are transfer to department A, then the difference between the number of employees in A and one twenty four percent of the employees working in department C is. प्रश्न लिखने में थोड़ा कठिन दिख रहा होगा, लेकिन अगर हिंदी में ट्रांसलेट करूँ तो बहुत आसान हो जाएगा। कहा गया अगर ई जो डिपार्टमेंट है उसके बीस परसेंट कर्मचारी ए में ट्रांसफ़र कर दिए जाते हैं तो ए के कर्मचारियों की संख्या और एक सौ चौबीस परसेंट ऑफ सी यानी सी में काम करने वाले कर्मचारियों की संख्या के एक सौ चौबीस परसेंट का अंतर क्या होगा, समझिएगा।
ई में कितने कर्मचारी काम कर रहे हैं, तिरानबे अंश, इसका बीस परसेंट कितना हो जाएगा, अट्ठारह दशमलव छः अंश, अट्ठारह दशमलव छः अंश, समझ रहे हो, यानी कि अट्ठारह दशमलव छः अंश आपका क्या हो गया, अठारह दशमलव छः अंश क्या हो गया, ट्रांसफर कर दिए जाते हैं किधर की तरफ, ई से निकाल के किसकी तरफ जाते हैं, ए की तरफ। ए में ऑलरेडी कितने कार्य कर रहे थे, चौंसठ दशमलव दो, उसमें अठारह दशमलव छः जुड़ जाएगा तो आपका हो जाएगा बयासी दशमलव आठ, यानी ए में आप बयासी दशमलव आठ अंश काम कर रहे हैं। और आपको पता है सी में कितने कार्य कर रहे थे, सी में बहत्तर अंश कार्य कर रहे थे, इसका एक सौ चौबीस परसेंट कितना हो जाएगा, बहत्तर गुणे एक दशमलव दो चार। आपको ये और ए, ये इन दोनों का अंतर निकालना है, तो आप सीधे सीधे करिए, देखिएगा बहत्तर गुणे एक दशमलव दो चार करना है आपको, तो सीधे आप गुणा भी कर सकते हैं, या आप कहें बहत्तर का एक गुना बहत्तर हो गया और बहत्तर गुणे चौबीस, आप कहेंगे चौबीस गुणे चौबीस पाँच सौ छिहत्तर होता है, उसका तीन गुना यानी कि ये कितना हो जाएगा सत्रह सौ अठारह, अरे तीन छः अठारह और तीन सत्ते इक्कीस एक बाईस और तीन पच्चीस पंद्रह और दो सत्रह, यानी कि सत्रह सौ अट्ठाईस, यानी कि आपका हो गया सत्रह सौ अट्ठाईस हो गया। और सत्रह सौ अट्ठाईस अगर हम बात करें तो ये कितना हो जाएगा, बारह गुणे, रुक जाओ, बारह गुणे दो गुणे, हाँ ठीक है, यानी ये सत्रह दशमलव दो आठ हो गया, इतना ऐड कर देना है आप, तो ये हो जाएगा आपका सात दो नौ नवासी दशमलव दो आठ अंश। इन दोनों का डिफरेंस निकालना है, बयासी दशमलव आठ अंश और नवासी दशमलव दो आठ अंश का डिफरेंस निकालना है। आप निकालिए तो कितना हो जाएगा, छः दशमलव, ये आपका हो जाएगा चार आठ अंश। और आपको पता है कि तीन सौ साठ अंश बराबर है तीन हज़ार के, तो छः दशमलव चार आठ अंश, यानी कि आप इधर साठ से डिवाइड कर दीजिए, यानी आप कह सकते हैं ऐसे डिवाइड कर दीजिए, छः से काटेंगे तो छः अंश बराबर हो जाएगा आपका पचास। छः अंश बराबर अगर पचास है तो इसमें एक दशमलव जीरो आठ से गुणा कर दो तो एक दशमलव या एक दशमलव आठ से गुणा कर दो, कितने से गुणा करना पड़ेगा, एक दशमलव जीरो आठ से, तो एक दशमलव जीरो आठ से इधर गुणा कर दो तो कितना हो जाएगा पचास गुणे जीरो दशमलव आठ यानी पाँच गुणे दस दशमलव आठ यानी कि चौवन हो जाएगा। थोड़ा सा आपको हो सकता है कन्फ्यूजन हो गई हो। देखो सी में कर्मचारी कार्य करते थे बहत्तर अंश, उसका एक सौ चौबीस परसेंट कितना हो जाएगा नवासी दशमलव दो आठ अंश। अब आपको ए में कर्मचारियों की संख्या पता है और किसमें सी के कर्मचारियों का एक सौ चौबीस परसेंट पता है, इन दोनों का अंतर निकाला छः दशमलव चार आठ अंश आ गया। आपको पता है तीन सौ साठ अंश बराबर तीन हज़ार है, यानी छः अंश बराबर पचास हो गया। अब छः अंश अगर पचास है तो आपको पता है छः का ये कितना गुना है एक दशमलव जीरो आठ गुना, तो पचास का भी जी एक दशमलव जीरो आठ गुना कर देंगे, यानी पाँच गुणे दस दशमलव आठ यानी चौवन कर्मचारी अंतर आ जाएगा। अच्छा भाई देखो, जिन लोगों को लग रहा है ये कैलकुलेटिव था तो थोड़ा डीआई में मुझे नहीं लगता कैलकुलेशन थी। कैलकुलेशन उससे कहते हैं जहाँ पे आपसे हो ना रही हो, बहुत कठिन दशमलव के आठ आठ अंक, यहाँ पे कोई ऐसी कैलकुलेशन नहीं थी। आप देख पा रहे होंगे आपके सामने मैं पहली बार पेपर सॉल्व कर रहा हूँ और मैंने ऐसा नहीं कि मैंने रफ कर रखा है तो मुझे कैलकुलेशन याद है। तो ये थोड़ी सी स्पीड अगर आपकी अच्छी होती तो आराम से कर पाते, ठीक है। कहा गया in a circle with centre O B C is a chord, एक मिनट वेट करिएगा। हाँ, कहा गया कि एक सर, सर्कल है जिसका सेंटर ओ है, बी सी एक जीवा है, हम ड्रॉ कर देते हैं।
ये हमारा ओ है, बी सी एक जीवा है, बी है, सी है, ठीक है। कहा कि point D and A are on the circle on the opposite side of B C such that D B C, D B C आपको 28 अंश बनाना है, यानी आपको यहाँ कहीं पे लेना पड़ेगा। मान लो डी उल्टा ले लो, जिससे डी हो गया, ये ए हो गया। आपको डी बी सी आपको दिया गया है, कितना है, कोण बना दीजिए यहाँ पे, रुक जाइए एक मिनट, थोड़ा सा फिगर ऐसा लगे भी, एक मिनट, हाँ ये आपका हो गया कौन सा बी, ये हो गया सी, और ये आपका सेंटर ओ दिया गया है, या ओ यहाँ पे लिख दे रहे हैं, ठीक है, और डी आपका यहीं कहीं पे पॉइंट है, ये डी हो गया और ये ए हो गया, ठीक है। अब ऐसा मिलाइएगा कि सेंटर से ना मिल जाए, ये ये वाला कोण दिया गया डी बी सी, ये कितना दिया गया है 28 अंश, यानी ये कोण दिया गया 28 अंश, ठीक है। और आपसे कहा गया बी डी बराबर डी सी, डी सी को मिला दीजिए, बी डी जो है वो डी सी के बराबर है, यानी अगर इधर 28 अंश का कोण बनता है तो इधर भी 28 अंश का कोण बनेगा, यानी ये 28 अंश हो गया, ठीक है। अब आपसे कहा गया बी ओ सी का मेजर क्या होगा, बी ओ सी का मेजर क्या होगा, ध्यान से देखिएगा। एक चीज़ बताइए, 28 इधर बन रहा है, 28 इधर बन रहा है, तो ये कितना हो गया 56 अंश, कितना हो गया 56 अंश, यानी ये कोण कितना हो जाएगा 124 अंश का, 124 अंश का। अब ध्यान से देखिएगा, अब अगर मैं बात करूं सर तो बड़े ये जो चाप है इस चाप के बाहर यानी बड़े वाले चाप में बीसी जीवा द्वारा बना कोण 124 अंश है, ठीक है। अब अगर मैं बात करूं इसी चाप में छोटे वाले चाप में इसके द्वारा बना कोण कितना होगा, तो आप कह सकते हैं कि सर बीसी जीवा द्वारा केंद्र के उस पार, देखो यहाँ पे दो चीज़ें होती हैं, आप सीधे कह देते हैं कि सर बीसी जो बीसी जीवा है उसके द्वारा केंद्र पे बना कोण 124 अंश है, बीसी जीवा द्वारा सॉरी परिधि पे बना कोण 124 अंश है, तो केंद्र पे बना कोण 124 का दूना हो जाएगा, बिल्कुल कह सकते थे, करेंगे। लेकिन आपको यहाँ पे ये ध्यान रखना है कि जो बीसी जीवा द्वारा परिधि पे बनता है कोण वो छोटे सेगमेंट में न बन के बड़े सेगमेंट में बनता है। तो आपको, आप कहेंगे कि इसके द्वारा तब केंद्र पे बना कोण क्या हो जाएगा, अगर बीसी केंद्र पे मतलब बड़े वाले चाप में बना रही है कोई कोण थीटा, तो उसके द्वारा केंद्र पे बना कोण होता है 360 माइनस टू थीटा। ये आपने पढ़ा होगा, अगर नहीं पढ़ा तो आप समझ लीजिए कि सीधे समझिए कि बीसी जीवा द्वारा अगर परिधि पे जिस मतलब जो चाप बन रहा है छोटा वाला इधर अगर बनेगा, इधर थीटा होता तो केंद्र पे टू थीटा बनता, लेकिन आपको पता है कि ये उल्टे उल्टे चाप में बना रही है, तो अगर उल्टे चाप में थीटा कोण बना रही है, उल्टे आर्क में थीटा कोण बना रही है, तो सेंटर पे 360 माइनस टू थीटा बनाएगी, यानी 360 माइनस ये कितना हो जाएगा 124 का दूना 248, यानी आपका हो गया 112 अंश। या आप ऐसे कह सकते थे, या आप ऐसे कहते कि अगर हम इसको यहाँ पे एक बिंदु मान लेते हैं P, तो आपका B पी सी डी एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल हो जाएगा। अगर ये 124 अंश है तो ये हो गया आपका छप्पन अंश। अब देखिए जीवा बी सी द्वारा वृत्त के परिधि पर बना कोण छप्पन अंश है तो गेंद पर बना कोण इसका दूना यानी कि 112 हो जाएगा। कहा गया sides B A and D of a regular pentagon are produced to meet at F, what is the measure of E F A. एक रेगुलर पेंटागन है, हम पेंटागन पहले ड्रा करते हैं, ये आपका कोई पेंटागन हो गया, ठीक है, ये आपका हो गया ए, ये हो गया बी, ये हो गया सी, ये हो गया डी, ये हो गया ई, ठीक है। हमें कहा गया बी ए और किसको मिलाया गया है, बी ए और डी ई को आगे बढ़ा के मिला दिया गया। ये बी ए हो गया, ये डी ई हो गया, ये एफ पे मिलते हैं, यहाँ पे एफ लिख देते हैं। आपको पता है कि ये कोण कौन सा पूछा गया, ई एफ है। आपको पता है कि किसी भी रेगुलर पॉलीगॉन के लिए इंटरनल एंगल होता है N minus two upon N into one eighty degree, ठीक है। यानी पाँच अगर भुजाएं हैं तो एन बराबर पाँच रख दो तो ये हो गया तीन बटे पाँच, यानी तीन गुणे छत्तीस, यानी एक सौ आठ अंश। यानी ये भी एक सौ आठ, ये भी एक सौ आठ, यानी दोनों मिलके मतलब ये बहत्तर हो गया, ऐसे ये भी बहत्तर हो गया। अगर ये बहत्तर ये बहत्तर तो दोनों मिलके एक सौ चौवालीस, ये वाला कोण कितना हो जाएगा एक सौ अस्सी माइनस एक सौ चौवालीस, छत्तीस अंश। कहा गया अनुजा जो है वो एक प्रॉपर्टी का छाछठ सही दो बटे तीन प्रतिशत ऑन ऑन करती है, यानी दो बटे तीन हिस्सा अनुजा का है, ठीक है। कहा गया if thirty percent of the property that he that she owns is worth इतने रुपए का, यानी थर्टी परसेंट प्रॉपर्टी यानी इसका तीन बटे दस हिस्सा कुल प्रॉपर्टी का, मतलब जो इसके पास थी उसका तीन बटे दस हिस्सा एक लाख पच्चीस हज़ार रुपये के बराबर है। तो आपसे कहा गया पैंतालीस परसेंट टोटल प्रॉपर्टी का कितना होगा। अब यहाँ से आप देख सकते हैं x के दो बटे तीन के तीन बटे दस की वैल्यू इतनी है, यानी आप कह सकते हैं x का एक बटे पाँच हिस्सा इतना है, यानी x की वैल्यू हो गई छः सौ पच्चीस के बाद तीन जीरो। आपसे कहा गया इसका पैंतालीस परसेंट चाहिए, पैंतालीस परसेंट कितना होता है, नौ बटे बीस होता है, बीस से ये काटा ये पाँच हो गया, यानी कि पैंतालीस गुणे छः सौ पच्चीस के बाद जीरो रखा गया। आप कहेंगे कि गुणा कर देंगे तो ये आपका हो जाएगा पाँच से गुणा करेंगे तो इकतीस, इकतीस पच्चीस हो जाएगा और उसके बाद जीरो लग जाएगा। चार से गुणा करेंगे तो पच्चीस, एक मिनट, पच्चीस जीरो जीरो हो जाएगा, तो पाँच तीन आठ दो आठ एक दो पाँच हो जाएगा, आंसर हो गया, ठीक है। एकदम फाड़ क्वेश्चन है, इससे कठिन क्वेश्चन क्या ही बन सकता है। कहा गया पी क्यू आर ट्रायंगल में क्यू नाइन्टी डिग्री है, कॉट आर की वैल्यू वन बाई थ्री है, तो आपको इस वैल्यू, इसकी वैल्यू निकालनी थी। देखो <clears throat> अगर मैं बात करूं तो इस तरह से आपकी कुछ वैल्यू दी गई है, क्यू ए मान लो, ये पी मान लो, ये आर मान लो, ठीक है। कॉट आर की वैल्यू वन बाई थ्री दी गई है। कॉट आर क्या होता है, लंब आधार बटे लंब, यानी कि इसकी वैल्यू वन है तो इसकी वैल्यू थ्री है, ठीक है। ये इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, रूट दस, ठीक है, ऐसा दिया गया।
अब आप देखिएगा, कहा गया sec P into cos R plus sine P upon cosec R into sine R minus cosec P की वैल्यू निकालनी। ध्यान से देखो, अगर हम सेक पी की बात करें, सेक पी कितना हो जाएगा, कर्ण बटे आधार, यानी रूट टेन बाई थ्री। कुछ भी ना करो, सीधे वैल्यू पुट करो, क्या मतलब है फर्जी। कॉस आर कितना हो जाएगा, वन बाई रूट टेन, ये तो हो जाएगा, प्लस साइन पी यानी कि one by root ten divided by cosec R, cosec R से आ, मतलब अगर साइन आर की बात करते तो वन अपॉन रूट टेन होता, तो कॉसेक आर कितना हो जाएगा, एक मिनट, कॉसेक आर की बात हो रही है, हाँ ठीक है, कॉसेक आर बराबर हो जाएगा root ten upon three into sine R, sine R की वैल्यू कितनी हो जाएगी, थ्री अपान रूट टेन और minus cosec P, cosec P की वैल्यू कितनी हो जाएगी, साइन पी की value one upon root ten, तो ये हो जाएगा रूट टेन, ये कट गया। आपका ऊपर कितना बच रहा है, टू अपान रूट टेन, नीचे कितना बच रहा है, तीन माइनस दस बटे रूट टेन यानी माइनस सात बटे रूट टेन, कट गया, माइनस दो बटे सात आंसर आ गया। अगला प्रश्न देख लो, कहा गया cos A into sec A minus cos A into cot A plus tan A की वैल्यू क्या होगी। देखो अगर मैं इसको सॉल्व करूँ तो ये लिखा हुआ है कॉस ए, सेक ए को वन अपान कॉस ए में तोड़ेंगे तो ये one minus cos square A upon cos A बनेगा, यानी sine square A upon cos A, ठीक है, into cot A plus tan A की वैल्यू कितनी होती है, अब sine A upon cos A plus cos A upon sine, यानी sine square A plus cos square A, यानी ये हो जाएगा one upon sine A cos A, बस काम खत्म हो गया। साइन ए से इसकी पावर कट गई, कॉस ए कॉस ए कट गया, यानी आपका बचा कितना, sine A upon cos A यानी टेन ए। कहा गया in a school three by eight of number of students are girls and rest are boys, यानी कि अगर आठ स्टूडेंट्स थे तो गर्ल्स और बॉयज़ का जो आपको अनुपात दिया गया बेसिकली वो दिया गया तीन अनुपात पाँच, क्योंकि टोटल आठ थे तो तीन लड़कियां थी पांच लड़के हो गए। तो one third of number of boys are below ten years, one third यानी पाँच बटे तीन लड़के, पाँच बटे तीन लड़के जो हैं वो कि, किससे हैं, बिलो हैं टेन से, ठीक है, below ten. And two by three of number of girls are also, two by three यानी कि दो गर्ल्स जो हैं वो दस से कम की हैं, ठीक है। अब कहा कि number of students of age ten or more years is two sixty. आप एक चीज़ बताइएगा, पाँच बटे तीन स्टूडेंट्स दस साल से कम के हैं तो कितने स्टूडेंट्स आप कहेंगे कि दस साल से ऊपर के हैं, यानी दस बटे तीन बॉयज़ दस साल के ऊपर के हैं और एक गर्ल दस साल से ऊपर की है, ठीक है। और आपको दिया गया एक प्लस दस बटे तीन बराबर दो सौ साठ, यानी एक प्लस दस बटे तीन आपको दिया गया दो सौ साठ, यानी ये तेरह बटे तीन, यानी कि तेरह बटे तीन बराबर दो सौ साठ दिया गया है, यानी एक बराबर हो जाएगा साठ, एक बराबर साठ। तो आपसे कहा गया number of boys in the school, यानी नंबर ऑफ बॉयज़ अगर आपको निकालना है तो बॉयज़ आपने पाँच माना था, एक बराबर साठ है तो पाँच बराबर तीन सौ, बात खत्म। ये भी प्रश्न आने को तरस रहा था। कहा गया three x square minus five x plus one zero है, x square plus one upon nine x square, ये हो गया three x square plus one is equal to five x, three x से दोनों पक्षों में डिवाइड कर दो, यानी ये हो जाएगा x plus one upon three x is equal to five by three, दोनों पक्षों का स्क्वायर कर दो, यानी हो गया x square plus one upon nine x square plus two by three is equal to पच्चीस बटे नौ, इसको इधर ट्रांसफ़र करा, यानी पच्चीस बटे नौ माइनस छः बटे नौ यानी उन्नीस बटे नौ, यानी दो सही एक बटे नौ। सबसे कैलकुलेटिव पेपर यही था, ठीक है। अब मजे लो, मन करे जो करो, लेकिन भाई साहब लोग चिल्ला रहे थे कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री का ऐसा क्वेश्चन आया हमसे हिला नहीं। देख लो कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री वाला क्वेश्चन, कहा गया the graphs of the equations three x minus twenty y minus two is equal to zero, eleven x minus five y plus sixty one is equal to zero intersect at P A B, what is the value of this one. आपको पता है कि दो अगर ग्राफ हैं वो इंटरसेक्ट करते हैं तो इंटरसेक्ट मतलब पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन या इंटरसेक्शन पॉइंट क्या होता है, जो उनको सॉल्व करने पे एक्स वाई की वैल्यू आती है वही हो जाता है इंटरसेक्शन पॉइंट। अब अगर इन दोनों को सॉल्व करना है तो आपको एक दिया गया थ्री, एक मिनट, आपको एक दिया गया है थ्री एक्स माइनस, यहाँ पे सॉल्व कर रहा हूँ, three x minus two y, three x minus twenty y is equal to two, एक दिया गया eleven x minus five y is equal to minus sixty one. यहाँ पे चार से गुणा करिए, दोनों को घटा दीजिए, तो चार से गुणा करेंगे चौवालीस माइनस तीन यानी इकतालीस एक्स, वाई वाई वाला कट ही जाएगा, यानी कि ये हो जाएगा माइनस दो सौ चौवालीस दो माइनस दो सौ छियालीस, यानी एक्स बराबर हो गया माइनस छः, एक्स बराबर माइनस छः हो गया, यहाँ पे पुट कर देंगे, यानी twenty y is equal to हो जाएगा माइनस अट्ठारह माइनस दो यानी माइनस बीस, यानी वाई की वैल्यू हो गई माइनस वन। एक्स की वैल्यू आ गई, आपको पता है ये एक्स बराबर, यहाँ पे देखिए एक्स कोऑर्डिनेट जो है वो ए दिया गया है और वाई कोऑर्डिनेट जो दिया गया है वो बी दिया गया। आपसे कहा गया a square plus b square minus a b upon a square minus b square plus a b की वैल्यू निकालो। ए स्क्वायर कितना हो जाएगा छत्तीस, जो हमें निकालना है वो कलर चेंज करके निकाल दो। ए स्क्वायर यानी कि छत्तीस प्लस बी स्क्वायर यानी कि प्लस एक minus a b, minus a b करेंगे तो ये माइनस छः हो जाएगा, डिवाइडेड बाई ए स्क्वायर छत्तीस minus b square minus one और प्लस ए बी यानी प्लस छः। ये आपका हो गया छत्तीस माइनस पाँच इकतीस बटे छत्तीस पाँच इकतालीस आंसर। कहा गया ए बी सी ने एक बिजनेस स्टार्ट करा, twice the investment of A is equal to thrice the investment of B, यानी कि टू टाइम्स ऑफ ए बराबर थ्री टाइम्स ऑफ बी ये दिया गया क्वेश्चन में। और कहा गया and also five times the investment of C, यानी five times of investment of C के बराबर है। कहा गया टोटल प्रॉफिट अगर पंद्रह दशमलव पाँच लाख का है तो बी का शेयर बताइए। अब देखो दो तीन पाँच का एलसीएम ले लो, दो तीन पाँच का एलसीएम तीस हो गया, यानी इसको तीस के बराबर कर दो, यानी ए का हिस्सा हो गया पंद्रह, बी का हिस्सा हो गया दस और सी का हिस्सा हो गया छः। अब आपसे कहा गया बी का शेयर बताइए, तो बी लगाता है दस आउट ऑफ पंद्रह दस पच्चीस छः इकतीस, तो इसको लाभ में भी इसी अनुपात में मिलेगा। लाभ अगर पंद्रह दशमलव पाँच लाख का है तो उसे दस बटे इकतीस हिस्सा मिलेगा, इकतीस से काटेंगे जीरो पॉइंट पाँच हो जाएगा, जीरो पॉइंट पाँच गुणे दस पाँच हो जाएगा। चलो ये भी प्रश्न देख लो, सिंप्लीफिकेशन का सबसे कठिन क्वेश्चन, पंद्रह times of root ten plus root five divided by this one. अब देखो अगर आपको ऐसा क्वेश्चन दिखे रूट फाइव से डिवाइड कर दो, तो रूट फाइव से डिवाइड करोगे तो आपका बचेगा पंद्रह times of root two plus one, ये तो बच रहा है ऊपर, अपॉन यहाँ पे root two plus root four यानी कि टू प्लस यहाँ पे रूट एट यानी two root two minus one और माइनस ये एट्टी को डिवाइड करेंगे सोलह यानी कि फोर हो जाएगा, ठीक है। यानी आपका बचा कितना, पंद्रह times of root two plus one divided by, ये आपका बच्चा दो में से एक घटेगा एक माइनस चार यानी कि माइनस तीन और प्लस तीन रूट दो, ये तो बच रहा है, यानी आपका हो गया पंद्रह times of root two plus one upon three से डिवाइड कर दो, तो थ्री से डिवाइड करोगे तो आपका बचेगा पाँच, पाँच times of root two plus one divided by root two minus one. Root two plus one से ऊपर नीचे गुणा कर दो तो ये रूट टू प्लस वन का ऊपर स्क्वायर बच जाएगा, नीचे वन हो जाएगा, यानी five times of root two plus one का स्क्वायर यानी रूट टू का स्क्वायर टू प्लस वन का स्क्वायर वन यानी थ्री और प्लस टू ए बी यानी टू रूट टू। आपका आंसर यहीं कहीं दिख रहा होगा, थर्ड ऑप्शन करेक्ट हो गया। ये क्वेश्चन देखिएगा सिंप्लीफिकेशन का है। देखो सिंप्लीफिकेशन वाले प्रश्न में सबसे पहले डेसिमल हटा दिया करो। ऊपर आप देख पा रहे हो चार दो छः जगह डेसिमल है, यहाँ पे एक चार पाँच एक छः, यानी सबका दशमलव हटा दो, यानी ये बच्चा कितना दो सौ तीन गुणे दो सौ बानवे डिवाइडेड बाई सात गुणे तीन सौ पैंसठ और गुणे उनतीस, यही बचा हुआ है। और पलट के इसको पलट के गुणा कर लो। इधर देखो दो मतलब दशमलव के बाद दो अंक है उस पर स्क्वायर लगा, यानी चार दशमलव इधर, चार दशमलव इधर, चार दशमलव इधर और दो दो चार दशमलव इधर, यानी दशमलव इधर भी सबका हटा दो, यानी ये लिखा है पच्चीस का स्क्वायर प्लस पच्चीस गुणे उन्नीस सौ निन्यानवे बटे ये लिखा है बारह सौ बारह का स्क्वायर, बारह सौ बारह का स्क्वायर माइनस आठ सौ बारह का स्क्वायर, बस इतना लिखा हुआ है, ठीक है। अब इसी को सॉल्व करना है, करिए सॉल्व। तो आप देख पा रहे होंगे कि दो नौ ग्यारह दो तेरह उनतीस से काटें। देखो इस पर अप्रॉक्सीमेशन अगर लगाओगे तो ज़्यादा फायदे में रहोगे, तो अगर आप करना चाहें तो करें, अदरवाइज मैं पहले इसको सॉल्व कर ले रहा हूँ। यहाँ पे देखो पच्चीस का स्क्वायर प्लस पच्चीस गुणे उन्नीस सौ निन्यानवे लिखा हुआ है, यानी आपका लिखा है छः सौ पच्चीस और प्लस ये आपका पचास के बाद तीन जीरो माइनस पच्चीस यानी उनचास नौ सौ पचहत्तर लिखा हुआ है, उनचास नौ सौ पचहत्तर लिखा हुआ है, ठीक है। पच्चीस दूना पचास और ये आपका तीन जीरो, ठीक है। और नीचे लिखा हुआ है A square minus B square यानी ए प्लस बी यानी दो हज़ार चौबीस इंटू बारह सौ बारह माइनस आठ सौ बारह यानी चार सौ, ठीक है। और इधर लिखा हुआ है दो सौ तीन गुणे दो सौ बानवे बटे सात गुणे तीन सौ पैंसठ गुणे उनतीस, ठीक है। अब इन दोनों को जोड़ दो तो पाँच पाँच दस हो गया, पाँच और ये आपका हो गया पाँच पाँच दस, सात दो नौ एक दस, नौ छः पंद्रह एक सोलह, यानी नौ एक दस पाँच, पाँच जीरो छः, यानी यहाँ इसकी वैल्यू हो गई पाँच जीरो छः जीरो, पाँच जीरो छः जीरो जीरो, पाँच जीरो छः जीरो जीरो इसकी वैल्यू हो गई। यहाँ पे एक जीरो एक जीरो एक जीरो एक जीरो कट गया, ठीक है। और आपका बचा कितना, उनतीस से दो सौ सोलह हो जाएगा, गलत हो जाएगा। यहाँ पे और देख लीजिए क्या कट रहा है, और यहाँ पे देखिए चार से कट रहा है, दो से पहले काटो, चार से काटो इसको, तो चार से कटेंगे तो चार छः के चौबीस, चार सत्ते अट्ठाईस, तिहत्तर हो जाएगा। चार से काटेंगे तो ये पाँच सौ छः हो जाएगा, पाँच सौ छः से पाँच सौ छः कट गया, यहाँ पे चार बचा हुआ है। अब देखो यहाँ पे तिहत्तर पंजे पाँच हो गया, और सात से काटेंगे सात दूनी चौदह, ये उनतीस हो गया, उनतीस से उनतीस कट गया, यानी आपका बचा कितना, एक बटे चार गुणे पाँच, यानी आपका बचा एक बटे बीस, एक बटे बीस कितना हो जाएगा, जीरो पॉइंट जीरो फाइव, तो आपका आंसर हो गया, ठीक है। तो इसके इसमें थोड़ा सा कैलकुलेशन था, कैलकुलेशन आप करते या आप कई जगह फार्मूला भी लगा सकते थे, आप लगाइए जैसे करना हो, मुझे ये मेथड ध्यान आई, मैंने इसी वजह से कर दिया। कहा क्या गया, ये spherical metallic shell with six centimetre external radius weight this one. कहा गया कि एक स्फेरिकल मेटेलिक सेल है जिसका आउटर रेडियस वो सिक्स सेंटीमीटर है, उसका वेट इतना है, यानी वेट दिया गया है आपको six six eight eight gram, ठीक है। कहें what is the thickness of the shell if the density of the metal is ten point five gram per centimetre cube, यानी डेंसिटी दी गई है आपको ten point five gram per centimetre cube. अब आपको अगर आयतन निकालना है तो आपको पता है आयतन क्या होता है, <coughs> आयतन क्या होता है, वेट अपॉन डेंसिटी, यानी वॉल्यूम बराबर होता है वेट अपॉन डेंसिटी, यानी हो जाएगा छाछठ सौ अट्ठासी बटे दस दशमलव पाँच, यहाँ से ये हटाओ, ये जीरो बढ़ा दो, ठीक है। तीन से काट दो, तीन गया पंद्रह से काटो, पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच, पंद्रह से काटो पंद्रह चौको साठ, पंद्रह चौको साठ, पंद्रह पंद्रह से नहीं, छः छः आठ बारह आठ बीस आठ अट्ठाईस, नहीं इसको ऐसे काटो, देखो हाँ ये पाँच से काट दो सीधे, पाँच से काटोगे तो ये इक्कीस हो जाएगा, पाँच से काटोगे तो ये हो जाएगा पाँच इक्यानवे पाँच, पाँच तिया पंद्रह और पाँच सत्ते पैंतीस, सही चल रहे हैं, पाँच इक्यानवे पाँच, पाँच तिया पंद्रह, पाँच सत्ते क्या कर रहे हैं हम, तेरह पच्चीस पैसे, पाँच तिया पंद्रह फिर जाएगा, पाँच तिया पंद्रह, पाँच सत्ते पैंतीस, ये छः हो गया, ठीक है। हम्म अब सात से कट रहा है, देख लो सात से कट रहा है कि नहीं, सात तिया इक्कीस, सात से अगर कट रहा है तो ठीक है, नहीं तो सात से नहीं कटेगा, तीन से ये आपका हो गया तीन एक चार तीन सात सात चौदह छब्बीस, नहीं कट रहा है, यानी वॉल्यूम आपका इतना आ गया। अब आपको पता है कि अगर आपको आउटर रेडियस दिया गया है तो आपका वॉल्यूम क्या होता है, चार बटे तीन pi capital R cube minus small R cube, ये दिया गया है, ये दिया गया है तेरह तीन सौ छिहत्तर बटे इक्कीस, पाई मतलब होता है बाईस बटे सात, यानी ये लिखा हुआ है गुणे बाईस बटे सात, ये कट गया, सात तिया इक्कीस से इक्कीस कट गया। सॉल्व कर लो, चार से काटोगे तो चार से काटने के बाद चार तिया बारह, चार तिया बारह, चार चौको सोलह, चार चौको सोलह, ग्यारह, बाईस से काट दोगे या बाईस से काटोगे, बाईस से करना बाईस, और ये आपका बच रहा है बाईस से ना काटो, ग्यारह से काटो पहले, ग्यारह दूना बाईस, ग्यारह तिया तैंतीस, तीन सौ चार हो गया, दो से काटोगे आपका आ जाएगा एक सौ बावन। Are cube minus R cube बराबर एक सौ बावन, यानी दो सौ सोलह माइनस आर क्यूब बराबर एक सौ बावन, इधर लाओगे ये चार हो जाएगा, ये चौंसठ, यानी आर क्यूब बराबर चौंसठ, यानी स्मॉल are की वैल्यू हो गई चार, स्मॉल are चार है, कैपिटल आर छः है, तो थिकनेस कितनी हो जाएगी, capital R minus small R, यानी छः माइनस चार दो हो जाएगा, दो सेंटीमीटर, ठीक है।
कहा गया ए बीस परसेंट किसी कार्य का चार दिन में कर लेता है, यानी ए पूरा कार्य बीस दिन में करता होगा। कहा गया बी जो है वो तैंतीस सही एक बटे तीन परसेंट दस दिन में करता है, यानी एक तिहाई अगर दस दिन में करता है पूरा कार्य तीस दिन में कर सकता होगा। और कहा गया उन्होंने एक साथ नौ दिन तक कार्य किया, ठीक है। फिर कहा गया सी जो है वो रिमेनिंग कार्य को छः दिन में करता है, यानी इन दोनों के नौ दिन करने के बाद सी छः दिन तक कार्य करता है और कार्य खत्म हो जाता है। तो कहा गया बी और सी अगर एक साथ कार्य करें तो पचहत्तर प्रतिशत सेम कार्य का कितने दिन में हो जाएगा। आप मान लीजिए कि टोटल कार्य साठ था, तो बीस दिन में ये करता है, ये तीन करता होगा, ये दो करता होगा, दोनों मिलके पाँच, नौ दिन में पैंतालीस करेंगे, यानी बचा कितना पंद्रह, और पंद्रह काम जो बचता है उसको सी छः दिन में करता है, यानी सी एक दिन में दो दशमलव पाँच कार्य करता है, ठीक है। अब आपसे कहा गया बी और सी कार्य का पचहत्तर परसेंट यानी साठ का पचहत्तर परसेंट यानी पैंतालीस यूनिट अगर हो और बी और सी को करना हो, यानी बी और सी, बी करता है दो दशमलव पाँच, सी करता है दो दशमलव, मतलब बी करता है दो और सी करता है दो दशमलव पाँच, दोनों मिलकर चार दशमलव पाँच करेंगे, पैंतालीस करने में दस दिन इनको लगने वाले हैं। ये थे पच्चीस क्वेश्चन, हमने आधा पेपर सॉल्व कर लिया। आई होप आपको सारे क्वेश्चन समझ में भी आ गए होंगे, खूब कैलकुलेटिव भी लगे होंगे, ठीक है। अगर वीडियो पसंद आएगी वीडियो को लाइक कर देना, बाकी पार्ट भी दो पार्ट आपको जल्द ही प्रोवाइड कर दिए जाएंगे। उसके बाद कंपाइल करके यही चारों पार्ट मैं कंपाइल करके एक एक सेट बना के तीनों सेट।